हेलो फ्रेंज मेरे यूट्यूब चैनल इंप्रूव यूर नॉलेज में आप सभी का स्वागत है फ्रेंज आज में मसूर लौकी डाल की रेस्पी लेकर आएंगो इसे बनाना बहुत ही आशान है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है तो फ्रेंज इस वीडियो को आप लाट तक देखिए अगर आज की मेरी रेस्पी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए तो चलिए हम फटा-फटी से बनाना शुरू करते हैं हमने गैस पे एक प्रेसर हुकर ले लिया है इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चमच सरसो का तेल तेल को हमें अच्छे से गरम होने देना है और इसमें हम डालेंगे एक चमच जीरा, पांच से साथ लॉंग, दो सुखी लाजमिट और एक उप्राम दाल्सीनी का तभी तड़की को हम तेल में छोड़ देंगे और मेडिया फ्लेम पर इसे अच्छे से तरकने देंगे आप चाहें तो यहाँ एस्पून की मदद तेज से चला सकते हैं आप सुन सकते हैं अपने चलके सी हलका हलका चटकने की आवाज आने लगी है अब यहाँ पर हम डालेंगे दो बड़ा प्यास जिसे हमने बाड़ी-पड़ी काट रखा है और तीन से चार हमने हड़ी मिच को बीच से काट लिया है मिकसर में हमें 12-15 लहसुन की कलियां ले लेनी है थोड़ा सा अद्रक का टुकरा शुखी लाल मिर्च और इसका हमें एक बढ़िया सा पेश्ट तयार करना है हमने लेसुनीज का पेश्ट बना लिया है चलिए गयज के दर चलते हैं अब देख सकते हैं अपने प्यास का कलर डल हो गया है अब हम इसमें डालेंगे ये मिकसर में बनाया हुआ मसाला और करीबन साफ से आठ इनकर हम इसे अच्छे से भून है नाम लेंगे सारे तो यहां पर हम डालेंगे लौकी लौकी को हमने पील करके क्यूब्स में काट रखा है आप देख सकते हैं इसमें कोई बारी काटने की ज़रूरत नहीं होती है थोड़ा सा मोटी मोटी लौकी कटना होना चाहिए हम लौकी को भी 2-3 मिनत तक मसाले के साथ हच्छे से भूने और एक चमच हम धनिया पॉडर डालेंगे अगर आपको ज्यादा ठीखा खाना है तो मिर्च भी डालिए क्यूंकि हमने पहले ही यूज कर लिया है तो मिर्च नहीं डालेंगे और श्वाद के नुशार हम नमक डालेंगे नमक से लौकी अपनी अच्छे से गर जाती है तो जरी हम इसे अच्छे से भून लेते हैं लौकी को हमने चार से पास मिनट तर भूना है आप देख सकते हैं मसाले के साथ लौगी का पानी चूट चुट चुका है अब हम इसमें डालेंगे मसुड की दाल जिसे हमने दो गंटा पहले भी गौया था और पानी से चान के निकाल तो यहां पर हम 200 ग्राम मसुड की दाल डाल रहे हैं दाल को भी हम लौकी के साथ एक मिनट तक अच्छे से भूनेंगे क्या बताओं आपो कितनी अच्छी खुश्बू आ रही है आप देख सकते हैं हमने लौकी के साथ मसुड दाल भी अच्छे से भून लिया है कितना बढ पाने में मदद करती हैं तो पानी यहां के समझ के डालना है अगर गाड़ी होगी तो हम लाज में सुड़ा सा डाल देगे तो चलिए हम कबर लगा के इसे अच्छे से पका लेते हैं प्रेसर कुकर में सीटी लग चुकी है गैस रिडियूच हो चुका है चलिए हम धकन को प समझ से मिक्स कर लेते हैं तो आपको मैं दिखाना चाहूंगी हमने जितना पानी जाला था उतने में अपनी दाल अच्छे से पक चुकी है क्योंकि लौपी का खुद का पानी होता है अब उपर से हम डालेंगे फीर शाड़ा फ्रेस धनिया पत्ता जिसे हमने दो के बारी ब काट रखा है तो फाइनली अपनी लौपी मसूर दाल की तड़के वाली दाल बनकर तयार हो गई है चलिए हम इसकी प्लेटिंग करते आपको दिखाते हैं तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़ियां अपनी लौपी मसूर की दाल बनकर तयार होई है खाने में बिल्कुल कर लेंगे और हम थोड़ा अशा मिन्ट लिफ बीज में रखेंगे जिस्ते की अपनी रेश्पी सुन दर लगी तो आपने देख लिया मसूर दाल लौकी वाली बनाना इतना आशान है खाने में तो इतना टेश्टी कि आप रेश्टूर्ट जाना बूल जाएंगे अगर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए को में करना मत धूलिए धन्यवाद